आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे विंडोज़ 7 ऑपरेटिंग सिस्टम में GIF फ़ोटो को कैसे प्ले करते हैं। दोस्तों, आपने विंडोज़ फ़ोटो व्यूअर में देखा होगा नॉर्मल फ़ोटो जैसे PNG, JPG या फिर JPG को आसानी से आप प्रीव्यू कर लेते हैं। डमी के रूप में देख लिया जाए तो कंप्यूटर को ओपन करें और लाइब्रेरी के अंदर पिक्चर के अंदर जाएं, सैम्पल पिक्चर डबल क्लिक करें। ये आसानी से विंडोज़ फ़ोटो व्यूअर में ओपन हो जाता है। यहाँ से नेक्स्ट कर सकते हैं आप, या फिर चाहें तो किसी को भी डबल क्लिक करके आप ओपन कर सकते हैं। लेकिन वहीं पर अगर जो कोई GIF जब इमेज आ जाता है, देखिए आपके सामने एक GIF इमेज हमने रखा है, इस पर राइट क्लिक करें, प्रॉपर्टीज़ में जाएं और देखें तो GIF इमेज। तो GIF के लिए विंडोज़ 7 में कोई भी प्लेयर नहीं है जिसकी मदद से GIF को आसानी से हम देख सकें। इसे देखने के लिए कंप्यूटर में Internet Explorer का सहारा लेना होता है, क्योंकि डिफ़ॉल्ट तौर पे यह Internet Explorer के अंदर ही खुलता है। अगर जो आपका पुराना वर्जन Internet Explorer होगा तो बहुत देरी करेगा, या फिर लेटेस्ट वर्जन होगा तो शायद शीघ्रता से हो जाए। जैसे यह Internet Explorer 11 वर्जन है, अपडेट वर्जन है, इसलिए इसमें तेज़ी से खुल खुलेगा। चलिए इसे डबल क्लिक करके देखते हैं। जैसे हमने इसे डबल क्लिक किया तो देखिए Internet Explorer में ओपन हुआ है GIF। अब ऐसे कई GIF हो, शीघ्रता से प्ले करने हो और बारीकी से देखने हो तो इसमें कई फीचर्स आपको नहीं मिलते हैं, ये सिर्फ दिखावे के लिए। तो चलिए इसे क्लोज कर देते हैं। कैसे आप अपने विंडोज़ 7 ऑपरेटिंग सिस्टम में कैसे इसे आसानी से देख सकें, तो उसके लिए एक छोटा सा सॉफ्टवेयर आपको इंस्टॉल करना होगा, जो कि हमारे डेस्कटॉप पे अभी नज़र आ रहा है GIF नाम का। ये इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इसे डबल क्लिक करें और इसके अंदर जो सेटअप मिलेगा इसे इंस्टॉल कर लें। इंस्टॉल करने के लिए उस पर राइट क्लिक करें और run as administrator, okay, next accept कर लें इसके एग्रीमेंट को, नेक्स्ट करें, पुनः नेक्स्ट करें और नेक्स्ट करें, नेक्स्ट करते जाएं। जैसे सॉफ्टवेयर बोल रहा है उसे फॉलो करते जाएं। थोड़ी देर में आपके कंप्यूटर स्क्रीन पर इसका आइकन आ जाएगा और यह इंस्टॉल भी हो जाएगा। इसलिए हमने इंस्टॉल कर दिया। आपके सामने देखिए सेवन GIF नाम का एक छोटा सा विंडो आ गया है। तो no GIF has been loaded का मैसेज आ रहा है। इसे हम क्लोज करते हैं, इसे भी क्लोज कर देते हैं। अब जो आपका GIF था उस पर राइट क्लिक कीजिए, प्रॉपर्टीज में जाइए और देखें ऑटोमेटिक यह सेवन GIF में आ गया। यदि ऐसा नहीं हो पा रहा तो आप यहाँ चेंज पे क्लिक कीजिए और अपने सेवन GIF को सिलेक्ट कीजिए, ओके कीजिए, अप्लाई और ओके। अब इस GIF इमेज को डबल क्लिक कीजिए। देखिए आप इसे बड़ा छोटा कर सकते हैं, प्ले पॉज कर सकते हैं, जूम इन कर सकते हैं, जूम आउट कर सकते हैं, आप इसे और नज़दीक भी ला सकते हैं। तो इस सॉफ्टवेयर की मदद से GIF फ़ोटो को आप आसानी से अपने विंडोज़ 7 ऑपरेटिंग सिस्टम में देख सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।